Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Class tenth basic का paper हम आपको करवा रहे हैं। ये एक important सैंपल paper है जिसे एलन इंस्टीट्यूट ने जारी किया है। CBSE sample paper number two है आपके सामने, करते हैं इसको सॉल्व। स्कीम वही है, 80 मार्क्स का paper है, तीन आवर्स आपको मिलेंगे जैसे एग्जाम की आपकी स्कीम होती है, बिल्कुल वही पैटर्न में आपका paper बनाया गया है। Very short answer, short answer, long answer के पैटर्न है। ओके, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपका स्वागत है सेक्शन ए में। आंसर देने के लिए हो जाइए तैयार। पहला क्वेश्चन है, which of the following is a true statement. एक दो तीन चार, बताओ कौन सा सही है भाई।
दो।
चलिए बताइए, which of the following is a true statement is a linear polynomial. बिल्कुल गलत बात, देखिए पावर टू लगी इसलिए लीनियर नहीं है, ये गलत स्टेटमेंट है। इज अ बाइनोमियल, ये भी नहीं क्योंकि इसमें तीन टर्म दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए x, x plus one is a monomial, बिल्कुल गलत बात है, ये भी मोनोमियल नहीं है, मोनोमियल मतलब एक टर्म वाला। ओके, करेक्ट आंसर है फोर्थ। करेक्ट आंसर क्या है? Fourth. Five x cube is a monomial, monomial मतलब एक टर्म वाला।
टू वाला क्यों
ओके, विच टू वाला क्यों नहीं है? चलिए आपने पूछा टू वाला क्यों नहीं है, देखिए इसमें बाइनोमियल पूछा गया और इसमें कितने टर्म है, वन टू एंड थ्री है ना, तो इसमें मोनोमियल मतलब एक टर्म, तो करेक्ट आंसर इसका होगा फोर। चेक करते हैं आंसर शीट से, ये देखिए करेक्ट आंसर इसका फोर, डन। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यस, अगला क्वेश्चन लेकर के आ गए हैं। अगला क्वेश्चन है, the HCF of the two numbers is 27 and LCM is 162, if one number is 54 then what is the other number. बताइए क्या आया है?
एट्टी वन
81 आया है बहुत सारे बच्चों का। चलिए मिलान करते हैं, क्या बात है भाई साहब, बिल्कुल सही बात है, दे दीजिए जोरदार तरीके से वन मार्क्स आपको। ओके, तो पहले वाले में जिसका डी था उसको वन मार्क्स मिल गया, सेकंड वाले में जिसका डी है यानी कि फोर है उसे भी वन मार्क्स मिल गया। Which of the following is not a quadratic equation, इनमें से कौन सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा?
तीसरा।
तीसरे की आवाज आई है जनता की, देखते हैं कि तीसरा सही है कि या गलत है। जनता का जवाब बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर थ्री है, पूरे पूरे मार्क्स मिलेंगे वन। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? थ्री ही है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन तीसरा वाला नहीं है। Which of the following is not a quadratic equation, not का ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन में कई बार बच्चे नॉट भूल जाते हैं, ओके, गलत टिक करके आ जाते हैं, ये धोखे देने की, ये धोखा देने की तरकीब होती है एग्जाम वाले की। अगला question, question number four, find the value of k for which one root of the quadratic equation is two. K की वैल्यू बताइए जिसके लिए एक रूट इसका टू है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, आपने कहा के की वैल्यू फाइव है।
फाइव।
चलिए देखते हैं ऑप्शन नंबर थ्री, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री, के की वैल्यू फाइव निकलेगी। समझ में आ गया कैसे निकलेगी? आप यहाँ पर कह रहा है कि के की वैल्यू जिसके लिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन रूट टू है, मतलब एक्स की जगह में क्या खिला दो, टू, एक्स की जगह में टू खिला दीजिए, अपने आप के उगल देगा क्वेश्चन, के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव। बोलिए बन गया। चले आगे, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ ये क्वेश्चन आ गया है, एनसीईआरटी क्वेश्चन है। Write the next term of the AP two eight और रूट एटीन। तो ये क्या एपी है? बिल्कुल एपी है। पहला टर्म है टू, दूसरा है एट, रूट एट यानी रूट एट को लिखते हैं क्या? टू रूट टू। तीसरा है रूट एटीन को इसको हम लिखते हैं क्या? Three root two. Okay, इस तरीके से आपको निकालना है वाई द नेक्स्ट टर्म. तो भैया इसका अगला टर्म कितना होगा? फोर रूट टू। क्या होगा अगला टर्म? फोर रूट टू। अगर फोर को हम रूट के अंदर ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा? चार का स्क्वायर सोलह। क्या हो जाएगा? सोलह। और सोलह गुणे दो कितना हो गया? बत्तीस। तो करेक्ट आंसर इसका टू जिसका आया है बिल्कुल सही है, वन मार्क्स। तो करेक्ट आंसर इसका कितना? Root thirty two. डन आ गया है, वेरी गुड। <clears throat> चलिए अगला question, find the common difference of the AP whose first term is 12 and the fifth term is 0। So simple question, first term 12 दिया गया है, फिफ्थ टर्म 0 है, बताइए कॉमन डिफरेंस क्या लेके आए आप लोग?
Minus
माइनस थ्री कॉमन डिफरेंस की आवाज आई है, क्या बात है भाई साहब, बिल्कुल सही आंसर है माइनस थ्री। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। हाँ, if the sum of the roots of the quadratic equation this is equal to their product then the value of k। क्या बात है, बना कि नहीं बना? चलिए नहीं बना है बट आंसर आई है यहाँ पे फोर्थ के कुछ लोगों ने कहा है, बिल्कुल सही जवाब है, आंसर फोर ही सही है इसका। अब आइए इसको सॉल्व कर देते हैं क्योंकि आपसे बना नहीं है। If the sum of the root of the quadratic equation, देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि जो अल्फा प्लस बीटा है वो अल्फा इंटू बीटा के इक्वल है। सम ऑफ द जो रूट्स है वो प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स के क्या है, इक्वल है। तो भैया सम ऑफ द रूट्स क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए। तो यहाँ पे माइनस बी कितना आ जाएगा, माइनस टू, और ए की जगह कौन बैठा हुआ है, के बैठा हुआ है, देख लो ध्यान से आप लोग। Equal to alpha into beta होता है c upon a, that is equal to three k upon a. Okay, a upon पे क्या बैठा हुआ है, देखिए थ्री के अपॉन के बैठा हुआ है भाई साहब, ये देखिए ये भी के है और ये थ्री के है। तो के से के को क्या कर दीजिए, कैंसिल कर दीजिए। तो यहाँ से के की वैल्यू के के ऊपर, यहाँ पे देखिए क्या बच गया, actually minus two upon k is equal to three बच गया है। तो के ऊपर आएगा तो थ्री नीचे जाएगा, सो k is equal to minus two by three, correct answer इसका हो गया फोर। ओके यस, चलो भाई आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाओ भाई साहब। क्वेश्चन नंबर एट पे वैल्यू ऑफ थीटा पूछी गई है, बहुत ही सरल सवाल, बोलो कितना है थीटा? सिक्सटी डिग्री, बिल्कुल सही जवाब सिक्सटी डिग्री थीटा आया है सिक्सटी डिग्री। देखिए क्या लगाना पड़ेगा आपको, टेन थीटा लगा दो यार, इतना क्वेश्चन सही है। Tan theta equal to perpendicular upon base, perpendicular कितना है थर्टी और ये कितना है टेन रूट थ्री, इससे ये कैंसिल कर दिया, बोलो कितना बचा, थ्री बच गया। थ्री को आप क्या लिख सकते हो, root three into root three दो बार लिख सकते हो, अपॉन में कितना है रूट थ्री, यार कैंसिल कर दो, बोलो कितना आ गया, टेन थीटा इक्वल टू बन गया कितना रूट थ्री, और टेन की वैल्यू रूट थ्री कितने डिग्री पे होती है, सिक्सटी डिग्री पे, तो आंसर बोलो कितने डिग्री होगा, सिक्सटी डिग्री, बिल्कुल सही है, वन मार्क्स यहाँ पे मिल गए। ओके क्वेश्चन नंबर एट का आंसर सिक्सटी डिग्री, बिल्कुल सही, वन मार्क्स। चलो अगला क्वेश्चन भाई साहब, the volume of the two sphere on there in the ratio 64 ratio 27, the ratio of their surface area, बोलो कितना आया, सेकंड आया है फोर रेशियो थ्री। चलिए देखते हैं फोर रेशियो थ्री आया कि नहीं आया है, गलत दे दिया है जवाब, फोर रेशियो थ्री नहीं आएगा तो इसे सॉल्व करा, करेक्ट आंसर है सिक्सटीन रेशियो नाइन। चलिए कैसे करते हैं देखिए, क्या कह रहा है कि volume of the two spheres are in the ratio sixteen, वो sixty four ratio twenty seven, आपको सरफेस एरिया का रेशियो फाइंड करना है। चलो थोड़ी सी जगह बनाएँगे, इतने से पार्ट में मैं इस क्वेश्चन को कर देता हूँ। क्या कह रहा वॉल्यूम ऑफ द स्फीयर। तो भैया दो रेडियस, दो स्फीयर हैं, एक ही रेडियस मान लो आर वन, एक ही रेडियस मान लो are to. तो पहले वाले का वॉल्यूम कितना होगा, four by three pi R one का क्यूब, और दूसरे वाले का radius four by three pi R two का क्यूब। इनके वॉल्यूम का जो रेशियो आपको दिया गया कितना दिया, sixty four ratio twenty seven. Four by three five, four by three five बिल्कुल कैंसिल हो जाएगा। क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा R one upon R two का होल क्यूब। मैं समेट दिया मैंने पावर को, R one upon R two का होल क्यूब। बेटा सिक्सटी फोर को क्या लिख सकते हो, फोर का क्यूब। ट्वेंटी सेवन को क्या लिख सकते हो, थ्री का क्यूब। बोलो यस और नो, मतलब ये क्यूब से क्यूब कैंसिल हो गया, मतलब R one upon R two कितना हो गया अपने पास, फोर बाई थ्री। यस, रुक जाइए भाई साहब, आपने अभी रेडियस का रेशियो निकाला है। किसका रेशियो निकाला है, रेडियस का। और पूछा किसका जा रहा है, सरफेस एरिया। अब देखिए जो स्फीयर होता है, स्फीयर का सरफेस एरिया कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. क्या होता है, तो surface area S one upon S two आपको निकालना है, तो फोर पाई आर वन का स्क्वायर और फोर पाई are to का स्क्वायर। फोर पाई से फोर पाई कैंसिल, बेटा ये सब लिख सकते हो R one upon R two का होल स्क्वायर। तो रेशियो कितना आया है, चार बटे तीन का होल स्क्वायर कर दोगे, बोलो कितना आएगा, सोलह बटे नौ। बेटा जो आप गलती करे हो, बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, ओके, दुर्घटना से देर भली, क्वेश्चन को आराम से करेंगे, नहीं तो फोर रेशो थ्री में आंसर लगा के आएँगे ही। और देखो ध्यान से, गलती करवाने के लिए ये नहीं तो उसने फोर रेशो थ्री भी आंसर दे रखा है कि आओ मुझे खाओ, गलती करके जाओ, समझ गए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों, सिक्सटीन रेशो नाइन, ठीक है ना। वो ये भी नहीं कि भाई गलत आंसर दे दे, वो देते हैं वो वाला आंसर कि आप गलत करो, ऐसा आंसर देंगे कि आप गलती कर मारो। चलो भाई साहब, अगला कह रहा है जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल। इस पॉलिनोमियल के जीरोस बताओ भाई साहब कौन से हैं। यस, ओहो ऊपर वाला क्वेश्चन छोड़ दिया मैंने। एलसीएम बताना है क्वेश्चन नंबर टेन का। एलसीएम बता दो भाई इसका क्या है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। हाँ एट फोर्टी, कुछ लोग कह रहे हैं एट फोर्टी, कुछ लोग कह रहे हैं वन सिक्स एट जीरो। चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर क्या भाई साहब, बिल्कुल सही है, one six eight zero correct answer है सेकंड। ओके, एट फोर्टी मेरे ख्याल से आपने एच सी एफ निकाल दिया।
नहीं।
भाई एलसीएम में सारे लेने पड़ते हैं पेयर्स आपको, है ना बेटा, क्लियर है, बन जाएगा, आ गई करके दिखाऊं।
नहीं।
ओके चलिए अगला question, the zeros of the polynomial x square minus two x minus three, इसके जीरोस बताइए क्या है। फर्स्ट आया है, देखते हैं इसके जीरोस फर्स्ट हैं कि नहीं है। बिल्कुल सही बात है भाई, इलेवेंथ का ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है, थ्री कॉमा माइनस वन इसके जीरोस हैं, बिल्कुल सही है, थ्री कॉमा माइनस वन। चलिए अगला, the equation this and this give the pair of solution. भाई बोल दो भाई क्या है सोल्यूशन दोनों इक्वेशन का, क्या थ्री वाला मतलब माइनस वन कॉमा टू, चलिए चेक करते हैं, थ्री वाला बिल्कुल सही है भाई, माइनस वन कॉमा टू। अरे भाई सब क्या सिंपल क्वेश्चन है एकदम, देखिए x plus two y equal to three and x plus y equal to one, यहीं पर कर देता हूं मैं, x plus two y equal to three and x plus y equal to one. Solution चाहिए, माइनस कर दो, माइनस माइनस माइनस, एक्स से एक्स कैंसिल, टू वाई में से एक गए वाई बच गया, इक्वल टू तीन में से एक गए दो, मतलब y equal to two, y equal to two, तो y इक्वल टू टू दो में बैठा है, एक तो इसमें बैठा है एक इसमें बैठा है, मतलब या तो ये होता या तो ये होता। ओ भाई मुकाबला टाई हो गया है, ड्रॉ हो चुका है, एक बार और मेहनत करनी पड़ेगी। y इक्वल टू टू किसी को भी खिला दो, किसको खिला दो, इसको।
ओके तो y इक्वल टू टू खिलाओगे, इसको इस तरफ ले जाओगे वन माइनस टू, बोलो कितना आ गया x की वैल्यू माइनस वन, कितनी आ गई माइनस वन, तो आंसर कितना हो जाएगा इसका थ्री हो जाएगा। बोलो क्लियर है। चलिए कंसिस्टेंटिंग सिस्टम का मतलब क्या होता है? कंसिस्टेंटिंग का मतलब क्या होता है? Intersecting line, coincident line, parallel line या आइदर वन और टू। कंसिस्टेंट का मतलब जिसमें सोल्यूशन मिलता है। सोल्यूशन आपको दो केस में मिलता है, एक तो या तो लाइन इंटरसेक्ट करती है या दूसरा एक दूसरे के ओवरलैप करती है। तो यहाँ पर आंसर में दो है, फर्स्ट एंड दोनों दोनों है, तो आंसर क्या आएगा आइदर वन और टू। तो इसका आंसर फोर होना चाहिए। देखते हैं थर्टीन का फोर, बिल्कुल सही बात है भाई, थर्टीन का फोर बिल्कुल सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ कदम बढ़ाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है? The distance of the P minus six comma eight from the origin, बोलो कितना है आंसर? टू, यानी कि दस आया आंसर, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है, option number two correct answer है दस। कैसे निकालेंगे? Under root x two minus x one square y two minus y one square, but दूसरा वाला जीरो हो जाता है तो सीधे आ जाएगा सिक्स का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर, सौ का हो जाएगा, सौ का रूट दस होता है, तो आंसर आ गया दस। चलो बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है for an A P A eighteen minus A fourteen equal to thirty two, तो कॉमन डिफरेंस बताइए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताइए कॉमन डिफरेंस कह रहे हैं, जनता कह रही है एट कह रहे हैं, यानी ऑप्शन नंबर थ्री, बिल्कुल बिल्कुल जनता बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर है एट, एट आंसर आ चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ, the quadratic polynomial of the sum and whose zero sum of whose zeros is minus five and the product is six can be written as, बताइए कौन सा है?
Fast.
थ्री। कुछ लोग थ्री कह रहे हैं, कुछ लोग फर्स्ट कह रहे हैं, देखते हैं कौन सा है करेक्ट आंसर। तो मुझे थ्री लग रहा है। चलिए तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का, आ जा भाई, आ गया थ्री, बिल्कुल करेक्ट आंसर है थ्री। ओके, क्या लग जाएगा, फॉर्मूला लिख लीजिए यहाँ पर इसी बातों बातों में, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ये होता है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का फॉर्मूला। ओके, यहाँ पर आपको अल्फा प्लस बीटा जो कि ऑलरेडी आपको कितना दिया गया है माइनस फाइव, कितना दिया गया है माइनस फाइव, तो एक्स स्क्वायर माइनस और माइनस फाइव तो कितना हो जाएगा प्लस फाइव इंटू एक्स, और ये कितना दिया है सिक्स।
Minus
ओके, क्लियर हो गया, तो x square plus five x plus six हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर कदम बढ़ाते हैं। Question number seventeen, the angle of elevation of the top of the tower from a point on the ground is 30 metre away from the foot of the tower is 30 degree. बताइए at the height of the tower कितना है। सेकंड जवाब आया है जनता का, देखते हैं कि सेकंड सही है कि नहीं। क्या बात है भाई, जनता एक बार फिर से बाजी मार चुकी है यहाँ पर, ten root three, second option बिल्कुल सही है। बोलिए कोई दिक्कत? चलिए देखते हैं, इसको बता दिया जाता है the angle of the elevation of the top of the tower. ये देखिए अपने पास ये कोई टावर है और यहाँ पर कोई पॉइंट है। Okay, the angle of elevation of the top of the tower from a point on the ground 30 metre away from the foot. ये देखिए टावर का पैर है यानी कि फुट है, और फुट से कितनी दूरी है 30 मीटर। 30 मीटर से इसके टॉप को देखा जाता है, झांका जाता है, तो ये एंगल कितने डिग्री बनता है 30 डिग्री। कितना बनता है?
thirty degree.
और आपको बताना हाइट ऑफ द टावर, तो एच निकालना है, तो टेन थीटा से बेस्ट ऑप्शन कोई नहीं होगा, तो टेन थर्टी Is equal to perpendicular upon base H upon कितना? थर्टी। बोलिए क्लियर है कि नहीं है? चलिए टेन थर्टी कितना होता है? One upon root three. Tan thirty equal to one upon root three equal to H upon कितना हो गया? थर्टी। एच अपॉन थर्टी। बोलिए क्लियर है? तो थर्टी ऊपर चला जाएगा तो एच इक्वल टू हो जाएगा थर्टी बाई रूट थ्री। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? चलिए रेशनलाइज करने के लिए रूट थ्री का मल्टीप्लाई ऊपर और रूट थ्री का मल्टीप्लाई नीचे। बोलिए yes और no. Root three into root three क्या बन गया? थ्री। और ऊपर कितना है? थर्टी रूट थ्री। बोलिए यस और नो। थ्री से कट गया टेन, कितने बार? टेन बार आंसर आ गया टेन रूट थ्री। बोलो डन, बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारहवां। इसका आंसर तो शायद हर बच्चे का सही आया होगा। बोलिए आंसर क्या है इसका? फोर्थ आंसर कह रही है जनता, मतलब थ्री बाई फोर। बिल्कुल सही जवाब है भाई साहब, क्या बात है। तो बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पर बीस में से अठारह में से अठारह नंबर प्राप्त कर लिया है, ठीक है। फोर्थ आंसर बिल्कुल सही है, थ्री बाई फोर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है एसर्सन रीजन। चलिए प्रोबेबिलिटी का पहला क्वेश्चन हंगामा मचाता हुआ पहला क्वेश्चन देखते हैं। एसर्सन क्या कह रहा है? A bag contains slip number from 1 to 100. Fatima chooses slip random from the bag. It will either be an odd number or an even number. Since the situation have only two possible outcome, the probability of the each is 1 by 2. भाई बिल्कुल सही बात है, एक से लेके सौ तक के नंबर हैं तो पचास होंगे इवन और पचास होंगे ऑड। तो चाहे आप इवन की प्रोबेबिलिटी निकालो बेटा तो कितनी आएगी वन बाई टू, और चाहे आप ऑड की प्रोबेबिलिटी निकालो बेटा तो कितनी आएगी वन बाई टू। बात तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे क्या है, reason. When we toss a coin there is the two possible outcome, head और tail, therefore the probability of the each outcome is one by two. भाई देखिए बात तो सही है, मगर ये बैग वाली बात है और ये कॉइन वाली बात है, तो इन दोनों का एक दूसरे से रिलेशन नहीं है, तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं, बट ये बी वाला आंसर आएगा, है ना। Both A and B are true, assertion reason are true, but R is the not correct explanation of assertion A. बोलिए क्लियर है? तो चलिए देखते हैं कि बिल्कुल सही बात है कि नहीं बात है। बिल्कुल सही है। देखिए आंसर नंबर टू जिसने लगाया है ठीक, बिल्कुल सही है कि दोनों स्टेटमेंट सही है, मगर एक दूसरे को ये एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, एक दूसरे को जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं। बी वाला ए को नहीं कर रहा है, ए वाला बी को नहीं कर रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, अगला वाला देखते हैं। देखिए sine A is the product of sine and A. महा झूठ भाई साहब, ये तो हो ही नहीं सकता, वर्ल्ड का सबसे बड़ा झूठ है। साइन किसी एंगल, एक एंगल ए का रेशियो होता है, है ना, तो पहला वाला तो फॉल्स हो गया। The value of sine theta increases as theta increases, हाँ दूसरा वाला सही है, क्योंकि जैसे जैसे आप देखिए बढ़ते जाते हैं, साइन जीरो जीरो होता है, साइन नाइन्टी कितना होता है, वन होता है, मतलब थीटा बढ़ने के साथ साथ साइन की वैल्यू बढ़ती जाती है। तो पहला वाला तो फॉल्स है, दूसरा वाला सही है, तो इसका आंसर बोलिए क्या होगा, फोर्थ। क्या होगा आंसर, फोर्थ। तो ट्वेंटी का आंसर क्या होगा भाई साहब, फोर्थ होगा। चलिए क्लियर है, तो यहाँ तक हमने कर लिया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक हो गया प्यारे बच्चों। अब अगले क्वेश्चन की तरफ कदम बढ़ाते हैं। सब्जेक्टिव क्वेश्चन हमारे पास आ चुके हैं, सेक्शन बी हमारे साथ में आ गया है। चलिए सेक्शन बी करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पॉइंट है, पहला ट्वेंटी वन क्वेश्चन दिया गया था। Point A minus one comma minus two B दिया है, सी दिया है, डी दिया आपके सामने। The vertices of the parallelogram, find the value of K. Mid point की प्रॉपर्टी लगा करके बताइए के की वैल्यू कितनी आई है, के की वैल्यू बताइए कितनी आई है मिड पॉइंट की प्रॉपर्टी लगा के।
ढूंढना पड़ेगा।
के की वैल्यू शायद नाइन कही जा रही है भाई साहब, देखते हैं के की वैल्यू नाइन बोली जा रही है, बिल्कुल गलत है, के की वैल्यू नाइन नहीं आई है, के की वैल्यू माइनस थ्री आई है। आप लोग चेक कीजिए, के की वैल्यू माइनस थ्री।
के की वैल्यू माइनस थ्री आई है तो बिल्कुल सही है, नहीं तो गलत है। ये मिड पॉइंट की प्रॉपर्टी लगा करके इस क्वेश्चन को आराम से किया जा सकता है इस तरीके से। ओके, चलिए देखिए इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे यहाँ पर। देखिए क्या है, ये कहा जा रहा है कि ये जो मिड पॉइंट है तो मिड पॉइंट की प्रॉपर्टी होती है कि इनके डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। मतलब जो मिड पॉइंट ए सी का होगा वही मिड पॉइंट किसका होगा, बी डी का। जो मिड पॉइंट ए सी का होगा वही मिड पॉइंट किसका होगा, बी डी का। तो चलिए हम एक काम करते हैं, क्योंकि हमें देखिए ए और सी के ए कितना है वन और सी कितना वन, ए है one comma minus two, C कितना है के कॉमा टू। तो ए सी का मिड पॉइंट निकाल लीजिए। देखिए इसका वन है, इसका के है, तो क्या हो जाएगा one plus K by two, और इसका कितना हो जाएगा माइनस टू है, ये टू है तो माइनस टू प्लस टू, बोली क्लियर है कि नहीं है। अब यहाँ से देखिए बी डी से, तो बी का ये वाला पॉइंट कितना है माइनस फोर, ये वाला पॉइंट कितना है टू है, तो minus four plus two by two, बोली क्लियर हुआ। और ये कितना हो गया माइनस थ्री है, ये वाला पॉइंट है three, three plus three by two. तो देखिए ये वाला पार्ट तो जीरो हो गया, ये वाला पार्ट भी कितना हो गया जीरो, क्लियर है ना। और के निकालने, के निकालने के लिए आपको इसको कंपेयर करना पड़ेगा। तो आइए कंपेयर करते हैं। देखिए ये कितना हो गया one plus K by two, और माइनस चार में दो ऐड हो गया तो कितना बचा माइनस दो, और दो से दो क्या हो गया कैंसिल, तो one plus K equal to कितना हो गया माइनस का टू, तो के इक्वल टू माइनस टू और माइनस का वन। आंसर बोलो कितना आया माइनस थ्री। चलिए जल्दी से उसको नोट कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, question number twenty two, twenty two का क्या कहना है। A bag contains a card from number 1 to 49. A card is drawn from a bag at random. After mixing the card thoroughly, find the probability that the number on drawn on the card is a multiple of 5. भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आंसर इसका बता दीजिए। नाइन बाई फोर्टी फाइव, जनता की आवाज़ है नाइन बाई फोर्टी नाइन, क्या बात है भाई, बिल्कुल सही आंसर है नाइन बाई फोर्टी नाइन। सभी से बन गया होगा ये क्वेश्चन। एक से लेकर उनचास तक के पत्ते हैं, तो यहाँ पर टोटल 49 कार्ड होंगे और पाँच के जो मल्टीपल आपको टोटल मिलेंगे पाँच एकम पाँच से फाइव वन जा फाइव से लेके फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, तो टोटल फेवरेबल आपके नाइन आउटकम मिलेंगे, तो total favourable upon total that is equal to nine upon forty nine. बिल्कुल सही है बच्चों, दो मार्क्स दे दीजिए अपने आप को, आपका आ चुका है नाइन बाई फोर्टी नाइन। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है, for what value of P will be the following pair of linear equation has infinitely many solution. तो इसकी कंडीशन तो आपको पता है, A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. बताइए इसको सॉल्व करके आपकी पी की वैल्यू क्या आई हुई है, इसको सॉल्व करके आपको पी की वैल्यू बताना है। नहीं बना, चलिए एक का आंसर है, एक का आंसर है माइनस वन। चलिए और बताइए, एक का आंसर है वन। चलिए देख लेते हैं कौन सी वैल्यू, चलिए देखते हैं इसका आंसर कितना आया है। तो देखिए इसका आंसर आया है p equal to six. तो बहुत ही सिंपल है, A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. और शुरू के दो पेयर को उठा लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। लास्ट के दो पेयर को उठा लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। शुरू के दो पेयर को उठाएंगे, सॉल्व करेंगे तो आएगा p equal to zero और p equal to six. Last के दो पेयर को उठाएंगे तो एक आएगा प्लस सिक्स और एक माइनस सिक्स, ठीक है ना। तो देखिए पहला वाला पार्ट कह रहा है कि आंसर आया जीरो कॉमा सिक्स, दूसरा वाला पार्ट कह रहा है कि आंसर आया सिक्स कॉमा माइनस सिक्स। तो दोनों में कॉमन आंसर लेंगे ना, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, p equal to.